सब्सक्राइब कीजिए देख रिवी यूट्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए ताकि सारा नोटिफिक्शन सबसे पहले मिल जाए साथ साथ ऑनलाइन डिल्स एन ओफर्स के लिए जोईन कीजिए हमारे टेलिगराम ब्रॉटकास को जोईन करने के लिए सार्च किजिए ओफर ऑफ वर्ड और वहां पर जाके जॉइन में क्लिक कर देजिए ताकि ऑल्लाइन डिल्स और नोटिफिक्शन सबसे पहले आप लोग को मिल जाए धन्यवाद हेलो फ्रेंज आज हम लोग पास है रियल मी सी चू आज हम लोग इसका अन्बॉक्सिंग करेंगे कैमरा टेस्ट करेंगे और सार्फ फीचर सबकर हम लोग बात करेंगे तो इस वीडियो को अंदर देखें आदि आप लोग को एक्जैक्ली सेम मिलेगा नमस्कार दोस्तों मे करेंगे और बाकि सब जो भी है लोग डिसकस करेंगे बिल में देख सेकते 7,999 रूपीस है यानि कि 3GB और 32GB वाला वेरेंट हो है हम लोग पास लिए हम लोग निकालते हैं वो बॉक्स से आप लोग पास आप लोग यहां पर मिलेरा या अन्तर क्या है रयलमी का बॉक्स आता था वो क्या था लई फिक चालते बॉक्स लिखैं ति ने आपके बॉल करी राता है था टीजू में लीखना में लिखये तो casting 7 को पिछे में मिल गया जो हैं अबुर यहां पर Realme C2 लिखा गया है और यह Realme C1 का सक्सेसर है यहां पर आप लोग बाकी सब फीचर देख देखते हैं यहां पर लिखा गया चीज है वह 15.5 सेंटीमिटर यानि 6.1 इंच का है और यहां पर बाकी सब चीज दिया गया है आप लोग बैटरी जो है 4000 एमेच का है मिल जाए गया और यहां पर आप लोग देख सकते हैं और पीछे में आप लोग को यह सब दिया गया है तो चलिए हम लोग इसको खोल लाते हैं जल्दी से और देखते हैं क्या है इसके लिख तो यह हम लोग पास आगया है Realme C2 यहां पर आप लोग लिखा हुआ है वेलकम तू रियल्मी फैमली और रियल्मी का यहां पर लोगों देख यहां पर कंपार्टमेंट टाइब का बनाया गया यहां पर आप लोग को मिल जा रहा है कुछ यूजर गाइड और बुकलेट औ पर आप लोग इसको आठाते हैं और यहां पर आप लोग को मिल जाएगा SIM Ejector Tool तो बाद मी देखते कि आप लोग को कईसा SIM card सब दिया गया तो इसको बाद में हम देखते हैं और प्वेस पर कुछ नहीं है यह आप लोगा phone आ गया है यहां पर लोगा phone है जो कि ब्लैक कलर का मैं इस पर आता हूं और यहां पर अंदर में क्या है देख लेख लेते हैं आप लोगों एक एड़र मिल रहा तो ही अच्छा है यहां पर यहां पर यहां पर यह आप लोग को आप लोग आप लोग शुत सकते हैं इस टाइप का पैटन किया गया है तो ग्लॉसी नहीं यहां पर थो रहा है यह दिया है आवाज के साथ है यहां पर देख सकते हैं और यहां पर प्लास्टिक से बना गया है और यहां पर इस टाइब का पैटन दिया है लुक वाइस देख सकते हैं डायमंड का डीट्टो शेम है रियल्मी वन के तरह तो यह रियल्मीस सीट्व है चलिए और चीजों के बात करते हैं तो यहां पर दोग दिया गया है यहां पर ईसप्रक्री क्रीड माइक्रोड खेबल का प्उइंट और आप लोग को 3.5 पाइम का जैक के लिए मिल जा रहा है और यहां पे आप लोग को SIM Ejector यहां पर वॉल्म रॉकर है और इस तरह पर आप लोग पाउर बेटन है तो आम लोग दिया गया है तो इसको पुछ करके इसको निगालते हैं और देखते तो यह आप लोग यानि कि आप लोग दो SIM card और एक memory card लगा सकते हैं तो इसके लिए कोई problem नहीं चलिए हम लोग फोन को अन करते हैं तो आप लोग कुछ इस्टाइब का आज मिल जाएगा आप लोग अपना इंगलिस वगयरा जो सेलेक्ट करना है और मैं इससे पहले मैं बता दूँ यहां पे एक आप लोग को स्कीन गार्ड मिल रहा है ग्लास नहीं प्री इंस्ट्रॉल्ड है तो आप लो लोग को इस बैक कभर नहीं मिल रहा है लेकिन फ्री नहीं दे रहा है और आप लोग को यह फ्रॉब्लम हो सकते हैं कि आप लोग बाहर से खाइदना पड़ेगा नहीं दिया तो उतना प्रॉब्लम नहीं कि ट्रांस्परेंट देता था वह जो दो महिना के बाद यलो हो जात बाद आते हैं और इसको कंटीनीव करते हैं और इसको चाहिए और यह सेट रियल्मी नियू फोन आप देखें यह हम्रें को बड़ आजीव लगा एक ना एक आप लोग को यह फोन खुलेगा तो मेरे को कम से कम मैं वाटसाप यूज करता हूं तो सिलिए मैं इंस्टॉल कर ले रहा हूं वड़ना खुलेगा ही नहीं तो यह आप लोग कलर OS 6 का मिल जा रहा है आप लोग को पहला पेज आ जा जा रहा है और देखते हैं यह सब आप लोग किया जा सकते हैं तो यह सही है और लेकिन आप लोग को बहुत सरा आप लोग को प्रेंस्टॉल मिल रहा है अजिखाए चलते हैं मिल जा रहा है पहले है यानी कको यहां आप लोग देख सकते हैं और हम लोग back करते हैं और आ प्रोससर प्रोस्स मिल आप लोग यहां पर चीज सब देख सकते हैं तो आप लोग जो प्रोसेसर के बारे में मैं बात करते हैं तो इसके अंदर आप लोग को बंद करते हैं और देखते था कितना खुलता है तो है है अपलोग यहां को सकुटलते हैं लुटक Oregon के चाहिए वन कितना क्या है तक है टौक कितना खोलते है खुल गया मैं कुलिक किया थोड़ा स्लो है लेकिन इस सेग्मेंट के लिए खुल जा रहा है तो यह तो यह काफी एनफ फास्ट दिया रहा है जैनकि फिंगर प्रिंट अंल्लॉक नहीं मिल ले याम लेकिन आप लोग यह प्राइस सेग्मेंट में इतना सक्रिपाइस कर सकते हैं तो यह सब बात करेंगे रियल्मी के जितने भी उसका एक प्रब्लम रहता था कि थीम स्टोर नहीं मिल लेकिन इसमें आप लोगो थीम स्टोर भी मिल जा रहा है कि अच्छी बात है आप लोग को यहां पर देख सकते हैं कि जादा यह ज़्यादा टायब कर नहीं है लिगीं जोभी यह थोड़ा लुक मिल जाएगा आप कुछी को रखना आप लोग यह जल्दी से आप लुट कर सकते हैं तो तो यह टीम स्टोर के साथ सथ़्धिए आप लोग लोगदात का लुग लुक सकते हैं तो यह आप लोग देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं तो आप लोग को यह अच्छा मिल जा रहा है थेम स्टूर्ड चलिए आप लोग हम लोग क्यामरा टेस्ट करते हैं करा देख सकते हैं तो यह देख सेखते हैं हम लोग फोन को देख रहे हैं गेम खेलने से पहले हम लोग का इतना दिखा रहा है आप लोग को हीट है और गेम खेलने के बाद भी हम लोग चेकर लेंगे कितना फोन गरम हुआ है यह दी आप लोग गेम खेलते हैं तो आप लोग को पबजी लोग सेटिंग में खेलना पड़ेगा आप लोग सेटिंग में लो सेटिंग में खेलना पड़ रहा है तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं तो देख सकते हैं आप फोन कितना ज़्यादा गरम हो गया है गेम खेलने के बाद लेकिन फिर भी उतना ज़्यादा गरम नहीं हुआ है हलका गरम तो होगा ही लेकिन यहां पर आप लोग देख सकते हैं कितना इंक्रीज हुआ है लिटो टू बेंचमा की स्कोर देखे तो 74,626 का आया है CPU स्कोर आया है जहां पर 32,000 का GPU स्कोर आया है 12,772 का UX स्कोर जो की Security स्कोर, Data Processing, Image Processing and User Experience स्कोर को मिला के बनाता है तो उसमें आप लोग आया है 22,827 और आप लोग को RAM और ROM मिला के MEM जो स्कोर है 7,027 आया है इसके बारे में हम लोग बात करें तो maximum advantage है आप लोग को 8,000 का अंदर काफी अच्छा phone मिला है आदी आप लोग मेरा personal open room पुछेगा तो मैं बोलूँगा कि आप लोग आदी tight budget है 8,000 का budget है या 6,000 का budget में मिलता है 2GB और 16GB बाला variant हो तो आप लोग यह purchase का सकते है फोन खराब नहीं है फोन अच्छा है आप लोग को मैं camera test और gaming test सब दिखा दिया हूँ तो phone as overall अच्छा है लेकिन कुछ disadvantage के साथ भी आता है तो disadvantage में है पहला कि आप लोग को एक back cover free ने दे रहा है Realme generally हमेसा एक transparent back cover देता था हला कि वो transparent back cover दो मेना के बाद खराब हो जाता था yellow हो जाता था फिर नहीं खाईद नहीं पड़ता था लेकिन आप लोग एक free दे जाता था अटलिस दो मेना तक तो आप लोग यूज़ कर पा रहे थे लेकिन इसमें कोई भी transparent back cover या कोई back cover free ने दिया है दूसरा disadvantage है जो कि आपको fingerprint scanner नहीं दिया यानि fingerprint unlock नहीं मिला है इसके अंदर तो यह आप लोग को दूसरा यह major disadvantage है आप लोग का और तीसरा disadvantage में पहले लूँगा 4000 mAh बैटरी आप लोग बोलेंगा 4000 mAh बैटरी दे फिर भी disadvantage मैं disadvantage इसलिए ले रहा हूं कि realme c1 में क्या था 4230 mAh का battery था और इसमें 230 mAh कमा के 4000 mAh का battery कर दिया है यानि कि डाउनग्रेट कर दिया है बहुत सब्सक्राइब अप्ग्रेट किया है बहुत सब्सक्राइब किया है लेकिन यह बहुत अच्छा है तो यह थोड़ा डाउनग्रेट कर दिया इसलिए अच्छा ही होता है खड़ाप नहीं होता है थोड़ा डाउनग्रेट किया इसलिए बहुत सब्सक्राइब कुछ दिखाया अच्छा अच्छा ही है खड़ाप नहीं बोलूँगा तो बाकि जो भी आप लोग मिलना है सब अच्छा ही फोन दिया गया है तो आप लोग खहितना चाते हैं तो आप लोग खहित सकते हैं अच्छा है अच्छा है विडियो पसंद आया और पसंद आया हो तो आपनो लोग खर सकते हैं आप लोग जोड़ों कि बहुते हैं जो भी में यह डिखाया है वह समझ में आ गया हूँ अधिसे डिटर कोई पीड़ाट होगा तो आपलोग कमेंट बोक्स में लिख सकते हैं और से कर सकते हैं और जो लोग रिएल में सी टू खरीदने का सोच रहे हैं और इसका फीचर सब क्या है और कैसा कालिटी यह नहीं पता अब तो आप लोग शेयर कर सकते हैं अभी तेस सब्काइब ने किया तो सब्काइब भी कर लें जाकि को आपके इंट्रेस्टिंग अन्बॉक्सिंग और आफर्स लात रहते हैं तो हमेंसे जात रखे क्या देख रिव्यू बिफोर यू बाई तो तक लिए गोड़ बाई